आज हम बात करेंगे जैन धर्म के बारे में, Jainism. देखते हैं कौन कौन से टॉपिक्स आज हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले बेसिक जानेंगे Jainism का मीनिंग क्या होता है। Jainism में कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हम बात करेंगे ट्वेंटी फोर तीर्थांकर्स के बारे में एंड their symbols. उनके कुछ सिम्बल्स होते हैं जिन सिम्बल से उनको जाना जाता है, उनके बारे में। महावीर स्वामी जी के बारे में बात करेंगे, फिलॉसफी क्या है इनकी, त्रिरत्न कौन कौन से हैं, सिद्धांत प्रिंसिपल क्या है, काउंसिल कौन कौन सी काउंसिल हुई थी, कहाँ हुई थी। ओके, जैन लिटरेचर के बारे में, divisions of Jains, Shwetambar, Digambar, rules क्या क्या है मॉन्क्स एंड नन्स के, सपोर्टर्स किन किन ने सपोर्ट किया है। और इसमें मैं लिखना भूल गई हूँ, हम स्यादवाद और अनेकांतवाद के बारे में ही बात करेंगे। इस टॉपिक में सबसे ज़्यादा आप लोगों को दिक्कत होती है, बट I assure you अब से दिक्कत नहीं होगी। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बेसिक के बारे में। तो फर्स्ट है मीनिंग ऑफ जिना। देखो, Jainism जो वर्ड है वो जिना शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है कॉन्क्वरर। इट मीन्स विजेता। कैसा विजेता? जो युद्ध में जीत लिया हो वो विजेता या कोई और विजेता? इसका मतलब ये होता है विजेता ऐसा व्यक्ति जिनमें माना जाता है जिसने अपने इंद्रियों पर काबू पा लिया हो, अपनी इच्छाओं को अपने वश में कर लिया हो। कहते हैं ना कि इच्छाएं ही इंसान को बना सकती है और बिगाड़ सकती है। तो इन्होंने अपने इच्छाओं को अपने काबू में कर रखा है, ये जो करना चाहते हैं ये वही करते हैं। ओके, तो इनका मतलब ये है। अब Jainism में भी कुछ इसी तरीके से फॉलो फिलॉसफी फॉलो की जाती है, हम आगे बात करेंगे। ओके, तो मीनिंग समझ में आ गया होगा आपको। अब इसके फाउंडर कौन है? इनके फाउंडर है ऋषभनाथ या फिर आदिनाथ। आदिनाथ का नाम ही ऋषभनाथ है, ऋषभनाथ का नाम ही आदिनाथ है, याद रखिएगा। ये फर्स्ट तीर्थंकर भी हुए हैं इनके। इसमें Jainism में ट्वेंटी फोर तीर्थंकर रहते हैं। तीर्थंकर का मतलब होता है टीचर्स, वो गुरु जो Jainism के बारे में बताते हैं। ओके, ट्वेंटी फोर तीर्थंकर हुए हैं। अब जो हमारे, आपको पता ही है हमारे कितने वेद होते हैं, चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। चारों वेद में से एक वेद है ऋग्वेद, जो सबसे पहले आया था। ऋग्वेद के अंदर अरिष्टनेमी और ऋषभदेव, इन दोनों तीर्थंकर के बारे में बताया गया है। हमें च-, हमें पता चलता है कि ये दो तीर्थंकर के नाम हमें ऋग्वेद में मिलते हैं। ओके, ऋषभदेव को तो इवन, अ, नारायण भगवान विष्णु का ही अवतार माना गया है, ठीक है, आप ये चीज़ याद रखिएगा। उसके बाद जैन लिटरेचर की बात करते हैं। ये अर्धमागधी भाषा में लिखी गई है, इसको आगम कहा जाता है। और इसको मैंने डिटेल में समझाया है, तो आप टेंशन मत लीजिएगा कि मैंने एक छोटी सी लाइन बता दी तो दैट्स ऑल, नो। ओके, उसके बाद इसमें कुछ टर्म्स यूज़ की जाती हैं, जैसे कि संथारा और संलेखना। अब ये क्या है? इसका मतलब है फास्टिंग टू डेथ, तब तक व्रत रखना जब तक उनको मृत्यु ना प्राप्त हो जाए या मुक्ति ना मिल जाए, ठीक है। तो संलेखना का मतलब यही होता है। चंद्रगुप्त मौर्य बहुत फेमस है, आपको पता ही होगा इनके बारे में। इन्होंने अपने प्राण ऐसे ही त्यागे थे, इन्होंने संलेखना विधि का प्रयोग किया था अपने प्राण को त्यागने के लिए, तो इन्होंने भी व्रत रखा था जब तक उनकी मृत्यु ना हो जाए तब तक। ओके, ये Jainism में बहुत बहुत फेमस है। तो इनके में वर्ड्स में बात की जाती है कैवल्य। कैवल्य का मतलब होता है कंप्लीट और परफेक्ट नॉलेज। Jainism का मानना है कि जो कैवल्य है वो हर किसी को नहीं प्राप्त होता है, वो सिर्फ Jainism को प्राप्त है। और Jainism का काम है जो जैन लोगों को, जैन धर्म के से जुड़े हुए जो तीर्थंकर है, उनका काम है कि वो कैवल्य की प्राप्ति लोगों को भी कराए, जन सामान्य को भी करवाए। ओके, तो इसका अर्थ होता है कंप्लीट और परफेक्ट नॉलेज, जो कि सिर्फ तीर्थंकरों के पास ही होती है और किसी के पास नहीं होती है, इनका मानना ये है। उसके बाद गोसाला मस्करी पुत्र, ये कौन थे? देखो क्या था ना, ये जो थे ये महावीर स्वामी जी के साथ ही रहा करते थे, उनके शिष्य की तरह ही रहा करते थे, लेकिन कुछ मतभेद होने के बाद इन्होंने महावीर स्वामी जी से अलग होकर अपना ही एक धर्म स्थापित किया जिसका नाम था आजीविका सेक्ट। तो आप इस वर्ड को याद रखिएगा, इनका नाम गोसाला मस्करी पुत्र याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत से एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आता है, डायरेक्ट पूछ लिया जाता है who is the founder of Ajivika sect, तो you should know about this. उसके बाद इनमें टर्म यूज़ की जाती है थेरा। थेरा क्या होता है? थेरा मतलब होता है पॉन्टिफ। पॉन्टिफ मतलब धर्म धर्माध्यक्ष, मतलब कि धर्म का अध्यक्ष कौन होगा, धर्म का गुरु कौन होगा। जैसे कि जैन धर्म के हम अगर हम एक्चुअल गुरु की बात करें तो वो महावीर स्वामी को माना जाता है, और हम वैसे बात करें तो उनको ऋषभ देव जी को माना जाता है, ऋषभ नाथ को माना जाता है, ठीक है। और जैसे कि अब इसमें मथुरा आर्ट बहुत फेमस है, क्योंकि मथुरा आर्ट से काफ़ी सारे मूर्तियाँ वगैरह बनाई गई हैं, Jainism की मंदिर बनाए गए हैं, तो ये आर्ट बहुत फेमस है। जब हम इनका नाम लेते हैं तो इसका मतलब है कि जैन से हम रिलेट कर रहे हैं कुछ, तो आप इस चीज़ को भी याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं तीर्थंकर्स के बारे में, ठीक है। मैंने आपको जैसे बताया कितने तीर्थंकर रहे थे, 24 तीर्थंकर Jainism में रहे थे। तीर्थंकर का मतलब होता है टीचर्स। तो मैंने पूरे 24 लिखे हैं, क्योंकि कुछ को होता है ना स्टूडेंट्स को कि उनको पूरे लिस्ट ही चाहिए होती है, तो मैंने पूरा लिखा हुआ है। तो इसमें आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट याद रखने हैं मैं आपको वही बता देती हूँ, ताकि ज़्यादा टाइम भी वेस्ट ना हो। तो फर्स्ट है ऋषभनाथ, जिनका सिंबल था बुल और ऑक्स, ठीक है। सेकंड है अजीतनाथ, भी आप याद रखिएगा, जिनका सिंबल था एलिफेंट। सेवेंथ आप याद रखिएगा सुपार्श्वनाथ, जिसका सिंबल था स्वास्तिक। और इसके बाद आप याद रखिएगा शांतिनाथ, सिक्सटीन्थ नंबर पे है जो, सॉरी सिक्सटीन्थ नंबर पे शांतिनाथ, इनका सिंबल था एंटेलॉप।
ठीक है, एक सींग वाला हिरन। उसके बाद आपको याद रखना है ट्वेंटी फ़र्स्ट नेमीनाथ, जिनका जिनका सिंबल है ब्लू वाटर और ब्लू लोटस, नीलकमल, ठीक है। अरिष्ट नेमी या फिर नेमीनाथ, याद रखिएगा, इनका एक ही नाम है ये। इनका सिंबल है कौंच, मतलब शंख, ठीक है। शंख आपने बजाया होगा, मंदिरों में देखा होगा, शंख बजता है ना ज़ोर ज़ोर से, तो वो है। और ट्वेंटी थ्री है हमारे पार्श्वनाथ। उसके बाद है उनका सिंबल है स्नेक, सांप, और महावीर स्वामी जी का सिंबल है लायन, शेर, ठीक है। अब आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब आपको इन्हीं के, इन्हीं को याद रखना है। किन किन को याद रखना है आप ये मैं आपको फिर से बता देती हूँ। फर्स्ट याद रखिएगा, सेकंड याद रखिएगा, सेवेंथ याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है सिक्सटीन्थ याद रखिएगा, twenty first, twenty second and twenty three और ट्वेंटी फोर, या ये सारे बाकी आप ये याद रखिएगा। बाकी आप से पढ़ लें, इतना ही काफ़ी, आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से तीर्थंकर रहे हैं। ओके, अब हम बात करते हैं महावीर स्वामी जी के बारे में। ये कौन थे? ये हमारे ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर थे और माना जाए तो Jainism के एक्चुअल जो फाउंडर हैं वो महावीर स्वामी को माना गया है। फाउंडर वैसे ऋषभ देव है, ऋषभनाथ है, लेकिन एक्चुअल जो है वो महावीर स्वामी है। ओके, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड किया है जैनिज, Jainism को। अब इनका, इनका क्या टाइम है? <clears throat> 540 बीसी से लेके 468 बीसी तक ये रहे थे, ठीक है। उसके बाद इनका बचपन का नाम था वर्धमान। ये क्षत्रिय जाति से बिलोंग करते थे। इनके, इनका जन्म हुआ था कुंडलवन या कुंडग्राम, ये दोनों एक ही चीज़ है, वैशाली के पास। इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ। कंफ्यूज मत होइएगा, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम था सिद्धार्थ और महावीर स्वामी के पिता का नाम है सिद्धार्थ। ओके, ये क्षत्रिय जाति के <clears throat> हेड थे जिसका नाम था जनात्रिकाज। इनकी माता का नाम था त्रिशाला, इनके बड़े भाई का नाम था नंदीवर्धन, इनकी वाइफ का नाम था यशोदा, डॉटर का नाम था अनोजा प्रियदर्शिनी। <clears throat> मैं आप सोच रहे होगी मैं इतना इंट्रोडक्शन इनका क्यों बता रही हूँ, एक्चुअली ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो आप इन चीज़ों को याद रखिएगा, एक दो बारी पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ओके, इन्होंने अपने घर का त्याग कब किया था? तीस, जब ये तीस साल के जब इन्हो-, उन्होंने अपने घर का त्याग कर दिया था और जब इनके पिता की मृत्यु, पिता माता पिता की मृत्यु हो गई थी, तभी ये इन्होंने घर का त्याग किया था, मतलब थर्टी की एज में। इनको ज्ञान की प्राप्ति, कैवल्य ज्ञान मतलब कंप्लीट नॉलेज की प्राप्ति कब हुई थी? इनको हुई थी फोर्टी टू ईयर्स की एज में, ठीक है। मतलब बारह साल तक इन्होंने कड़ी तपस्या की है, इधर उधर भटके हैं ये ज्ञान की प्राप्ति के लिए। बारह साल में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई साल ट्री के वृक्ष के नीचे जृंभिका ग्राम में रिजु, ऋजुपालिका नदी के पास। आप ये भी चीज़ याद रखिएगा। ओके, और सेवेंटी एट ईयर्स की उम्र में इनकी मृत्यु हो जाती है और इनको मुक्ति प्राप्त हो जाती है, ठीक है। ये, अ, हेड ऑफ सेक्ट, ये निर्ग्रंथ के सेक्ट थे। अब इसका, इसका मतलब क्या है? फ्री फ्रॉम फेटर्स, मतलब कि सारे बंधनों से मुक्ति।
जैसे अभी हम आप, मैं आपको अगर फाइव प्रिंसिपल्स इनके बताऊँगी तब आपको ये चीज़ और बेटर समझ में आएगी कि ये निर्ग्रंथ के सेक्ट निर्ग्रंथ सेक्ट के हेड कैसे बने। ओके, तब हम बात करेंगे इसके बारे में। तो आप निर्ग्रंथ का मतलब जान लीजिए, इसका मतलब होता है फ्री फ्रॉम फेटर्स, मतलब सब बंधनों से मुक्ति। ओके, तो उसके बाद है इनके फर्स्ट जो शिष्य बने थे वो जमाली थे। जमाली कौन थे? इनकी बेटी अनुजा प्रियदर्शनी के पति थे जमाली। इनकी मृत्यु हो गई थी पावापुरी में, बिहार के अंदर है। इनके ग्यारह मेन, इनके शिष्य तो काफ़ी थे बट इनके ग्यारह मेन प्रिय शिष्य हुआ करते थे, जिनको ये गंधार कहा करते थे, मतलब उनको कहा जाता था गंधार। ओके, और इनके ग्यारह शिष्यों में से इनसे पहले सब शिष्यों की और दस शिष्यों की पहले ही, इनसे पहले ही मृत्यु हो गई थी, लेकिन एक शिष्य ऐसे थे जो इनके बाद भी जीवित थे, उनका नाम था आर्य सुधर्मन। और यही महावीर स्वामी जी की टीचिंग्स को आगे लेकर गए, ठीक है, तो दुनिया में उसको प्रचार प्रसार किया। और इसके बाद क्या है, फिलॉसफी। हम फिलॉसफी के बारे में बात करते हैं कि Jainism में क्या बताया जाता है। देखो Jainism जो है, सबसे पहले ये कहते हैं animal plants also contain living soul. इनका मानना है कि जो जानवर होते हैं और जो पेड़ पौधे होते हैं, पशु पक्षी, पेड़ पौधे, जानवर वगैरह, इनमें भी आत्माएँ होती हैं, हमें इनको कष्ट नहीं पहुंचाना चाहिए। ये ये सब कहते हैं। पेड़ ना उखाड़ना, मतलब है ना, और फूल पत्ते ना तोड़ना, और किसी भी जानवरों को बिल्कुल ना काटना, एकदम प्योर शाकाहारी वेजिटेरियंस होते हैं ये लोग। और ये क्या करते हैं, देखो ये इतने ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे इस चीज़ को फॉलो करते हैं, नॉन वायलेंस के अंदर ही आ जाएगा, एक्सट्रीम लेवल पे फॉलो करते हैं कि ये इवन खेती भी नहीं करते हैं, क्योंकि आपको पता ही है ज़मीन पर कुछ ना कुछ जीव जंतु मिल ही जाते हैं, कीड़े मकोड़े होते हैं, है ना। तो ये खेती भी मतलब इनके में वर्जित माना जाता था, ये खेती के बिल्कुल अलाउ नहीं करते थे। इस वजह से जो खेती करने वाले थे वो इस धर्म से कटते गए, है ना। ये चीज़ इसके साथ हो रही थी, तो ये सब था, ये बिल्कुल ये चीज़ नहीं करते थे। और इवन मास्क पहनते थे ये लोग, ताकि सांस ले, जब ये हम सांस लेते हैं ना, सांस से वायु अंदर आती है, वायु बाहर जाती है, तो जब सांस लेते हैं तो कुछ कुछ बैक्टीरियाज होते हैं एयर में जो हमारे अंदर आ जाते हैं, तो ये वो बैक्टीरिया इनके अंदर आ जाए, इस वजह से ये मास्क पहना करते थे, है ना। और अपने साथ हमेशा कुछ झाड़ने की चीज़ रखा करते जिस वजह से वो जब आग चलते रहे थे, ज़मीन पर चलते थे तो झाड़ते हुए जाते थे आगे का रास्ता, ताकि कोई भी जीव जंतु उनके पैरों के नीचे ना आ जाए। तो ये इस तरीके से इन चीज़ों को फॉलो करते थे, है ना। उसके बाद सोल एंड कर्मा, इनका मानना था कि जो आत्मा है देखो वो तो अनश्वर है और जो हमारे कर्म है ना उस पर डिपेंड करता है कि हमारा दोबारा जन्म होगा या नहीं। अगर हमारे कर्म अच्छे होंगे तो हमें मुक्ति मिल जाएगी और अगर हमारे कर्म बुरे होंगे तो हमारा फिर से जन्म होगा उन कर्म को भोगने के लिए। तो इनका मानना ये था। और ये बिलीव इन स्यादवाद एंड अनेकांतवाद। देखो स्यादवाद क्या होता है? The doctrine of views point. इसका मतलब ये होता है कि एक पॉइंट है, एक बात है जो एक टाइम के लिए वैलिड है, मतलब एक सिचुएशन के लिए वैलिड है। अगर हम फिर से सिचुएशन में जाते हैं वो तभी के लिए वैलिड है। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ। मान लो एक लड़का है, उसका मान लो कि ना उसका नाम है पारस। ओके, पारस एक लड़का है, वो किसी का जब वो पैदा हुआ तो वो किसी का बेटा बना। ओके, फिर वो उसके और भाई बहन पैदा हुए तो वो किसी का भाई बना। उसके बाद जब वो और बड़ा हुआ तो वो किसी का पति बना, फिर वो फिर उस किसी का पापा बना, किसी के दादा, किसी का नाना, किसी का चाचा, फूफा, ये सब बनता गया, है ना। तो ये सब क्या है? ये सब गलत है क्या? अगर हम ये बोले कि नहीं वो भाई ही है सिर्फ, या वो सिर्फ बेटा ही है और बाकी सब वो नहीं है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता है, है ना। अब ये जो चीज़ है वो हर पॉइंट ऑफ व्यू में सही है। अब ऐसा तो नहीं है कि अगर वो किसी का बेटा बन गया है तो वो किसी का भाई नहीं बन सकता, बन सकता है ना। अब उसके भाई बन जाने से क्या वो बेटा नहीं रहेगा, है ना। तो ये वही क्या है, ये सब ये है कि सिचुएशन के टाइम पे वो व्यू पॉइंट सही है, करेक्ट है, लेकिन सिचुएशन जब चेंज होती है तो वो चीज़ें बदलती है। तो इसलिए इसका मतलब होता है स्यादवाद, एक सिचुएशन पे एक ही पॉइंट वैलिड होगा। ये क्लियर हो गया होगा आपको। उसके बाद है अनेकांतवाद। अनेकांतवाद का मतलब है the doctrine of many sidedness. आपने एलिफेंट की स्टोरी तो सुनी ही होगी कि जिसके अंदर एलिफेंट होता है, एक नगर में आता है, छह अंधों को पता चलता है कि एलिफेंट आया है, वो उनको बहुत क्यूरियोसिटी जगती है मन के अंदर कि हम भी देखें भाई वो क्या है क्या है, है ना। वो जाते हैं देखने के लिए, अंधे होते हैं, उन्होंने कभी देखा नहीं होता एलिफेंट है क्या, कौन सा जीव है, कैसा दिखता है, कैसा होता है, they don't know anything about elephant. तो वो जाते हैं, उसको टच करनी टच करते हैं, तो जिसने पूंछ पकड़ी वो कहता है कि ये तो रस्सी है, किसी ने उनका शरीर पकड़ा, एलिफेंट का शरीर टच किया तो वो कहते हैं तो दीवार है, है ना। किसी ने उनका पैर टच किया तो कहते हैं कोई खंभा है। तो ये सब क्या है? ये सब ये है कि उन्होंने जो चीज़ एहसास की उनको वो चीज़ वही लगी। तो ये इसका मतलब क्या है, क्या वो लोग गलत है? नहीं, वो लोग भी सही है अपनी जगह पर। तो इसका मतलब ये है कि जो सच है उसके कई पहलू हैं। आपने स्टोरी सुनी होगी ना, मतलब आपने टीवी में देखा होगा कि सच के कई पहलू होते हैं, एक मेरा सच, एक तुम्हारा सच और एक सामने वाले का सच। तो इस तरीके से अनेकांतवाद बताता है कि जो सच है उसके कई पहलू हैं। तो अब मैं आपको एक, एक छोटू सा एग्जाम्पल और दे देती हूँ, जैसे कि एक मैंगो है, दो तीन जनों को मैंगो खिलाया गया, एक ने बोला कि ये तो बड़ा ही मीठा है, ओके, दूसरे ने बोला इस ये तो बड़ा ही रसीला है, तीसरे ने बोला कि ये तो बहुत ठंडा है।
चौथे ने बोला यार ये तो बड़ा ही खट्टा है, तो क्या ये चीज़ें गलत हो गई क्या? नहीं हुई ना गलत, ये सारी चीज़ें सही हैं अगर, लेकिन इन सबको इकट्ठा कर दिया जाए तो ये एक कंप्लीट ट्रुथ निकल कर आता है। तो अनेकांतवाद यही कहता है कि जो आ, कोई सिद्धांत है, कोई भी चीज़ है, उसके अलग अलग साइडेडनेस है, उसके अलग अलग मत है। ओके, अब आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। स्यादवाद का मतलब होता है कि कोई पॉइंट किसी सिचुएशन तक वैलिड होता है, ठीक है, वो हर सिचुएशन में वैलिड नहीं होता है। अब वो बेटा था तो क्या वो सबका ही बेटा रहेगा? किसी जिससे शादी होगी उसका बेटा रहेगा, जिनके जिनके बच्चे होंगे तो भी वो बेटा रहेगा, अपने बच्चों का बेटा रहेगा? नहीं ना। तो सिचुएशन के साथ वो चीज़ वैलिड रहती है। स्यादवाद ये है। अनेकांतवाद ये है कि एक सच के कई पहलू होते हैं, आम वाला याद रखिएगा। ओके, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, मैंने ट्राई करा है, बट अगर फिर भी ना आए ना तो आप पक्का मुझे बता देना, मैं बता दूंगी आपको। ओके, कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, टेलीग्राम पे पूछ लेना। उसके बाद है बिलीव इन रीइंकार्नेशन। रीइंकार्नेशन मतलब क्या होता है? पुनर्जन्म। इसका मतलब क्या होता है कि दोबारा से जन्म होता है। जैसे मैंने आपको बताया था सोल और कर्मा में मैंने आपको बताया था ना कि ये बिलीव करते हैं कि अगर किसी के कर्म बुरे हैं तो वो उसे भोगने के लिए दोबारा जन्म लेता है धरती पर, लेकिन अगर आप अच्छे कर्म करेंगे तो आपका आपको मुक्ति मिल जाएगी फाइनली। ओके, और जन्म इसीलिए होता है ताकि हम अपने नो बुरे कर्मों को भोग सकें, ठीक है। तो बिलीव इन रीइंकार्नेशन का मतलब ये होता है। और ये कहते हैं कि वर्ल्ड इज इमॉर्टल, मतलब कि जो ये दुनिया है अनश्वर है, मतलब इसका कभी अंत नहीं होता है, ये हमेशा चलती रहती है। ये तो सच ही है, आप लोगों को ही पता है कि इसका कोई अंत नहीं होता है ना, ये चलती रहती है। कई मनुष्य आते हैं चले जाते हैं, हमारे कोई संबंध में भी होते हैं, कुछ रिलेशंस में होते हैं, फैमिलीज में होते हैं, कुछ आते हैं फिर उनकी मृत्यु हो जाती है, फिर वो चले जाते हैं, फिर नए जन्म लेते हैं। तो ये सब समाज, पूरी हमारी दुनिया नहीं ख़त्म होती है, सिर्फ इंसानों का आना जाना लगा ही रहता है। तो ये होता है। उसके बाद ये बोलते हैं कि deity is below Jina, it means कि जो देवता होते हैं वो जिन के नीचे, भगवान को मानते तो हैं, ईश्वर को ये मानते तो हैं, बट ये कैसे मानते हैं, ये जिन्स के नीचे मानते हैं, ये अपने जैन के जो तीर्थंकर हैं उनके उनके उनसे बिलो देवताओं को रखते हैं, ठीक है। तो ये बात है। उसके बाद ये कहते हैं life of renunciation is the shortest way to salvation. जैसे मैंने आपको बताया कि जीवन का रिनाउंसिएशन इट मीन्स कि त्याग, ओके, कि अगर हम जीवन का त्याग कर देंगे तो हमको वो साल्वेशन, मुक्ति की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है। तो इनका मानना ये था। उसके बाद हम बात कर लेते हैं इनके त्रिरत्न के बारे में। अब इनके त्रिरत्न कौन-कौन से हैं? सबसे पहला इनका रत्न है, देखो त्रिरत्न इन्होंने क्यों बनाए, देखो हमने पढ़ा था बौद्ध धर्म में भी, में भी त्रिरत्न थे। त्रिरत्न इनके ये बताते हैं कि अगर तुम Jainism पे राइट बिलीफ, फर्स्ट है राइट बिलीफ, पूरा विश्वास करोगे, अच्छे से पूरा विश्वास करोगे तो तुम्हें अ, साल्वेशन की प्राप्ति हो जाएगी, मुक्ति की प्राप्ति हो जाएगी। सम्यक विश्वास का मतलब पूरी इसकी नॉलेज रखोगे, पूरा ज्ञान मतलब केवल राइट नॉलेज, कंप्लीट नॉलेज और you can say perfect knowledge, ये रखोगे तो Jainism की प्रा-, वो सॉरी साल्वेशन की प्राप्ति हो जाएगी। और राइट एक्शन, सही कर्म करोगे तो, तो अगर तुम ये तीनों चीज़ें प्रॉपरली फॉलो करते हो तो क्या हमें मिल जाएगा? पाथ टू साल्वेशन, मुक्ति की प्राप्ति हो जाएगी। ठीक है, सही विश्वास, एकदम विश्वास रखना है, डगमगाना नहीं है। ओके, एकदम सही नॉलेज, ये नहीं कि अधूरा ज्ञान तो एकदम मूर्खता के बराबर होता है, तो, अ, सही नॉलेज रखनी है और राइट एक्शन, कर्म भी अच्छे करने हैं। ओके, तो ये सब Jainism में बताया जाता है। उसके बाद हमारे प्रिंसिपल है, काउंसिल्स हैं, काफ़ी सारी चीज़ें अभी बची हुई हैं, तो ये हम बाद में करेंगे। ठीक है, इसमें इतना ही हम मैं बताऊंगी आपको। उसके बाद ये part 1 है, अभी हम part 2 मैं, अ, जल्दी ही, बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगी। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। मैंने आपको बेसिक भी बता दिया है, 24 तीर्थंकर उनके सिंबल्स बता दिए, महावीर स्वामी फिलोसफी और त्रिरत्न के बारे में हमने पढ़ लिया है। आगे हम आगे बात करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। और हाँ, अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ लेना, इसकी पीडीएफ मैं अपने telegram चैनल पे अप-, डाल दूंगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ओके, तब तक के लिए बाय बाय।